Hello and welcome. यह video lecture भी चैप्टर 2 polynomials के बेसिक्स पर बेस्ड है। Geometrical meaning of a zero of a quadratic polynomial. अब हम देखेंगे कि क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का जो जीरो होता है उसका Geometrical Meaning क्या होता है। Graph of the a x square plus b x plus c a not equal to zero has one of the two shapes, either open upwards like this or open downwards like this, depending on whether a is 0 or a is less than 0. These curves are called parabolas. पहले तो जो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल होते हैं इनका जो ग्राफ बनता है वो पैराबोला बनता है। ऐसे हो सकता है, ऐसे हो सकता है, या फिर ऐसे, ऐसे, या फिर इस टाइप से, इस टाइप से। तो ये जो यू शेप ग्राफ हैं या उल्टा यू शेप ग्राफ हैं, ये सब क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के ग्राफ हैं। तो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल ये शेप लेता क्यों है? अगर हम ये जानना चाहते हैं कि ये पैराबोला की शेप क्यों लेता है तो एक एग्जाम्पल लेके देखते हैं। सपोज हमारे पास हो y is equals to x square plus one, तो इस समय ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है। अगर हम इसे प्लॉट करना चाहते हैं तो हम x को वैल्यूज दे सकते हैं minus two, minus one, zero, one and two, और y की वैल्यूज अकॉर्डिंगली सॉल्व कर सकते हैं। अब जैसे हमने माइनस टू रखा है यहाँ पे, minus two square plus one five आ जाएगा, तो यहाँ पर फाइव आ गया। अगर हम टू रखते तो भी फाइव ही आता, टू स्क्वायर प्लस वन। इसी तरह अगर हमने यहाँ पे माइनस वन रखा तो ये वन हो जाएगा, वन प्लस वन टू आ जाएगा, और वन रखने पर भी टू ही आएगा, ज़ीरो रखने पर वन आएगा। तो ये है एक्स एंड वाई की वैल्यूज़। इनको प्लॉट करेंगे। सपोज ये हमारे पास एक रफ ग्राफ है, ये ज़ीरो है, ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, ये नेगेटिव एक्स एक्सिस और ये नेगेटिव वाई एक्सिस। सपोज हम ये वैल्यूज़ लेते हैं minus two, minus one, one, two, और यहाँ लेते हैं suppose one, two, three, four, five, six ऐसे। अब माइनस टू पर फाइव है, माइनस वन पर टू है, और ज़ीरो पर है वन, वन पर है फिर से टू, और टू पर है फाइव। तो ये ग्राफ कैसा बना? ये यू शेप ले लिया। इस समय ये ग्राफ सिमेट्रिक है अबाउट वाई एक्सिस। ये मैंने बहुत रफ ग्राफ बनाया है इसलिए आपको ये सिमेट्री नहीं दिख रही है, वरना तो वैल्यू सेम है तो सिमेट्रिक ही है। ये जो ग्राफ है ये बिल्कुल ऐसे बना हुआ है, सिमेट्रिक है। तो ये यू शेप आपने देखा कि क्यों आता है, क्योंकि ये क्वाड्रेटिक है तो नेगेटिव और पॉजिटिव वैल्यूज लगभग सेम आ जाती हैं, तो इसलिए ऐसा होता है। अब ये जो ग्राफ्स होते हैं इनमें भी ऐसा होता है।
अगर ये जो a है ये नेगेटिव है, जैसा कि ये दे रखा है, अगर a नेगेटिव है तो जो ग्राफ पर आएगा पैराबोला वो इस टाइप का होगा, यानी कि ओपन्स डाउनवर्ड होगा। और अगर a पॉजिटिव है तो जो पैराबोला होगा वो ओपन्स अपवर्ड होगा। ये मैंने आपको एक रफ तरीके से बताने की कोशिश की है कि a अगर नेगेटिव होता है तो ग्राफ ओपन्स डाउनवर्ड होता है और a अगर पॉजिटिव होता है तो ओपन्स अपवर्ड होता है। इस तरह से जो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल्स के ग्राफ हैं वो पैराबोलाज हैं, या तो ओपन्स अपवर्ड है या ओपन्स डाउनवर्ड है। अब ये आपकी एनसीईआरटी की बुक से लिए गए हैं, ये लिखा हुआ भी एनसीईआरटी की बुक से लिया गया है ताकि आपको समझाया जा सके कि ये लैंग्वेज का मीनिंग क्या है। यहाँ पर y is equals to x square minus three x minus four, इसको प्लॉट किया गया है इस ग्राफ पर। इस तरह से आपको प्लॉट करने को नहीं कहा जाएगा, लेकिन इस पर बेस्ड क्वेश्चन ज़रूर पूछे जा सकते हैं, इसलिए इसको अच्छे से समझना ज़रूरी है। ये जो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है इसका ये ग्राफ है और आप देख सकते हैं कि इसमें a पॉजिटिव है क्योंकि a वन है, यहाँ पर a पॉजिटिव है, इसलिए ये ओपन अपवर्ड्स है। और अगर ओपन अपवर्ड्स है तो ये एक्स एक्सिस को दो जगह पर इंटरसेक्ट करके जा रहा है। ये दो पॉइंट्स दिखा रखे हैं, minus one zero and four zero, ये दो पॉइंट्स पर एक्स एक्सिस पर इंटरसेक्ट कर रहा है। आप ध्यान से देखिए इन पॉइंट्स का मीनिंग क्या है। इसका मतलब है जब x माइनस वन है y ज़ीरो है, और इसका मीनिंग क्या है, जब x फोर है y ज़ीरो है। यानी हमने इस क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल में x को अगर माइनस वन से रिप्लेस किया तो y ज़ीरो आ जाएगा। चेक भी कर सकते हैं, हमने x को अगर माइनस वन पुट किया तो क्या होगा, minus one square minus three times minus one minus four, one plus three minus four zero. आप देखिए y ज़ीरो आ गया। तो माइनस वन वो वैल्यू है जो वेरिएबल को रिप्लेस करने पर पॉलिनोमियल को ज़ीरो बना देती है। और आप अच्छी तरह से जानते हैं जब y कोऑर्डिनेट ज़ीरो होता है तो वो पॉइंट x एक्सिस का होता है। अब यहाँ पर भी यही होगा, अगर हमने x को फोर से रिप्लेस किया y ज़ीरो आ जाएगा। Sixteen minus twelve minus four zero. तो आपने देखा जब x फोर है तो y ज़ीरो है, जब x माइनस वन है तब भी y ज़ीरो है। वैसे भी हम जानते हैं कि किसी भी पॉइंट का जब y पार्ट ज़ीरो होता है या ऑर्डिनेट ज़ीरो होता है तो ये पॉइंट सारे x एक्सिस के होते हैं, x एक्सिस पर y ज़ीरो रहता है। तो ये माइनस वन और फोर क्या हैं, ये वो वैल्यूज़ हैं जो x को रिप्लेस करने पर पॉलिनोमियल को ज़ीरो बना देती हैं, तो ये ज़ीरो हो गई, यानी कि minus one and four are zero of the polynomial.
माइनस वन और फोर ये पॉलिनोमियल की जीरोज हैं। तो पॉलिनोमियल के जीरोज क्या हैं? पॉलिनोमियल के जीरोज एक्स पार्ट हैं उन पॉइंट्स के जिस पर वो एक्स एक्सिस पर इंटरसेक्ट करता है। तो अभी हमने ये देखा कि माइनस वन ज़ीरो और फोर ज़ीरो ये जो पॉइंट्स हैं यहाँ पर ये कर्व एक्स एक्सिस को इंटरसेक्ट करता है और इनके जो एक्स पार्ट्स हैं माइनस वन और फोर वो ज़ीरो ऑफ the polynomials हैं। और क्वाड्रेटिक इक्वेशन में मैक्सिमम दो जीरोस पॉसिबल हैं। ऐसा भी हो सकता है कि वन ज़ीरो हो और ऐसा भी हो सकता है कि नो ज़ीरो हो। तो अभी हम देखते हैं यहाँ क्या लिखा हुआ है। You can see from table 2.1 that minus one and four are zeros of the quadratic polynomial. अभी हमने सॉल्व करके भी देखा है और यहाँ फिगर में भी दिख रहा है कि माइनस वन और फोर जो है वो जीरोस हैं। Also note from figure that minus one and four are the x coordinates of the points where the graph of y is equals to x square minus 3x minus 4 intersects the x-axis. और हमने ये भी देखा है कि माइनस वन और फोर एक्स पार्ट्स हैं उन पॉइंट्स के जहां पर ये कर्व एक्स एक्सिस को इंटरसेक्ट करता है। Thus the zeros of quadratic polynomial x square minus 3x minus 4 are x coordinates of the points where the graph of y is equals to x square minus 3x minus 4 intersects the x-axis. तो अभी तक हमने ये समझा कि क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के जो ग्राफ हैं वो पैराबोलाज होते हैं, ओपन अपवर्ड्स हो सकते हैं, ओपन डाउनवर्ड्स हो सकते हैं और ग्राफ जिन पॉइंट्स पर एक्स एक्सिस को इंटरसेक्ट करता है उनके एक्स पार्ट जो हैं वो जीरोस ऑफ the polynomial देते हैं। तो अब हमने क्या समझा, the zeros of quadratic polynomial a x square plus b x plus c a not equal to zero are the x coordinates of the points where the parabola representing y is equals to ax square plus bx plus c intersects the x-axis. For quadratic polynomials, there can be three possibilities: two zeros or one zero or no zeros. Quadratic polynomials में तीन possibilities हो सकती हैं, मैक्सिमम दो zeros हो सकते हैं, एक भी हो सकता है और नो zeros भी हो सकते हैं। अब सबसे पहले हम केस वन देखते हैं। Here the graph cuts x axis at two distinct points A and A dash. ये देखिए ग्राफ A और A dash पर एक्स एक्सिस पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं। X coordinates of A and A dash are two zeros of the quadratic polynomial ax square plus bx plus c in this case. ये जनरल क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है। अगर A और A dash पर ग्राफ इंटरसेक्ट हो रहा है तो A और A dash के जो पॉइंट्स हैं उनके x part जो हैं वो जीरोस देंगे और इस केस में दो जीरोस आ रहे हैं।
Case second, here the graph cuts the x-axis at exactly one point. For instance, at two coincident points. So the two points A and A dash of case 1 coincide here to become one point A. यहाँ पर हम जो सिचुएशन देख रहे हैं पैराबोला है, पर वो सिर्फ ए पॉइंट पर ही एक्स एक्सिस को इंटरसेक्ट कर रहा है। आप इस तरह से कह सकते हैं कि एक्स एक्सिस इस पैराबोला का टेंजेंट है। इस समय टेंजेंट के बारे में आप आगे पढ़ेंगे। तो ये जो ग्राफ हैं ये समझाने के लिए बनाए गए हैं कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन का वन ज़ीरो भी पॉसिबल है। उस सिचुएशन में एक्स एक्सिस एक तरह से टेंजेंट हो जाता है पैराबोला का, और पैराबोला सिर्फ एक ही पॉइंट पर एक्स एक्सिस को इंटरसेक्ट करता है, ए पर। यहाँ पर भी इन दोनों केसेस में आप देख सकते हैं कि पैराबोला एक्स एक्सिस को एक ही पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रहा है, तो इस केस में एक ही ज़ीरो पॉसिबल है। The x coordinates of A is the only zero of the quadratic polynomial ax square plus bx plus c in this case. अब ए पॉइंट का एक्स कोऑर्डिनेट हमें ज़ीरो ऑफ द polynomial देगा और इस केस में एक ही ज़ीरो ऑफ द polynomial होगा। अब आप ये सोच रहे हैं कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन के तो दो आंसर होते हैं, फिर ये कैसे होगा? सपोज करिए x square minus two x plus one हो, उस केस में ये x माइनस वन का होल स्क्वायर है और जब हम इसको ज़ीरो करेंगे तो दोनों आंसर इसके वन हैं, दो रूट्स हैं लेकिन कोइंसाइड हो गए हैं, वन वन आ रहा है। तो ये वो सिचुएशन है जब होल स्क्वायर बनता है, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल होता है लेकिन होल स्क्वायर बनता है, उस केस में वो एक ही पॉइंट पर मीट करता है। तो होल स्क्वायर वाली स्थिति में क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल एक ही पॉइंट पर एक्स एक्सिस पर इंटरसेक्ट करता है क्योंकि उसके दोनों पॉइंट कोइंसाइड हो जाते हैं, दोनों पॉइंट उसके वन जीरो वन जीरो हैं। इसमें इस समय एक ही ज़ीरो पॉसिबल है। इस ए पॉइंट का एक्स कोऑर्डिनेट जो है सिंगल ज़ीरो है। यही चीज़ यहाँ बताई गई है कि x coordinate of A is the only zero for this quadratic polynomial a x square plus b x plus c in this case. अब एक और थर्ड सिचुएशन भी होती है, इस समय एक भी ज़ीरो नहीं होता क्योंकि वो एक्स एक्सिस को इंटरसेक्ट नहीं करता। अब इन ग्राफ्स को देखिए ध्यान से, एक्स एक्सिस पर इंटरसेक्ट ही नहीं कर रहे हैं। Here the graph is either completely above the x axis और completely below the x axis, so it does not cut the x axis at any point. So the quadratic polynomial ax square plus bx plus c has no zero in this case. क्योंकि हमने ये पढ़ा है कि कर्व जहां एक्स एक्सिस पर इंटरसेक्ट करता है उस पॉइंट का एक्स कोऑर्डिनेट हमें ज़ीरो देता है। यहाँ कर्व एक्स एक्सिस के ऊपर है या एक्स एक्सिस के नीचे है और इंटरसेक्ट करेगा भी नहीं एक्स एक्सिस को, तो इसका ज़ीरो होगा नहीं। अगर आप ये सोच रहे हैं कि क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है तो दो ज़ीरो देगा ही देगा, तो ऐसा कोई ज़रूरी नहीं होता।
जो इनका डिस्क्रिमिनेंट बनता है b square minus four a c, जिसके बारे में आप क्वाड्रेटिक इक्वेशंस में पढ़ने वाले हैं, वो नेगेटिव आ जाता है इस केस में। अब ये फोर माइनस एट नेगेटिव आ गया, इस केस में वो कभी भी इंटरसेक्ट नहीं करेगा एक्स एक्सिस को। तो ये इसके बारे में अभी आगे क्वाड्रेटिक इक्वेशन में आप पढ़ेंगे, या अगर आप क्वाड्रेटिक इक्वेशन पढ़ चुके हैं तो आपको ये मालूम होगा कि डिस्क्रिमिनेंट अगर नेगेटिव आ जाए तो इमेजिनरी या नॉन रियल रूट्स हो जाता है आंसर। तो इस केस में अब ये क्वाड्रेटिक है, लेकिन आप इसका आंसर नहीं निकाल सकते, आप इसे सॉल्व ही नहीं कर सकते एक्स के लिए, तो आपको ज़ीरो मिलेगा ही नहीं।